अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम सॉल्व कर रहे हैं sample problem 2 25 चैप्टर यानी Halliday Resnick Krane का जो 25 चैप्टर है वहाँ पे हम sample problem 2 को हम हल कर रहे हैं। तो it says that in sample problem 25.1 we saw that a copper penny contains both positive and negative charges, each of magnitude 1.37 into 10 to power 5 coulomb. So suppose that these charges could be concentrated into two bundles held a 100 meter apart. What attractive force would act on each bundle? तो ये कह रहा है कि अगर ये जो पिछले जो हमने प्रॉब्लम सॉल्व किया है उसमें हमें एक सिक्का दिया गया है, पीनी ऑफ कॉपर हमने कंसिडर किया था और हमने उस पे जो है चार्जेस जो है मैग्नीट्यूड ऑफ चार्जेस हमने फाइंड आउट की थी। हमने कहा था कि पॉजिटिव चार्जेस उस पे है 1.37 into ten to power 5 coulomb है और सिमिलरली जो है नेगेटिव चार्ज भी इतना है, negative magnitude of negative charge जो है वो भी 1.37 into ten to power 5 coulomb हम हमने फाइंड आउट की थी। तो ये कह रहा है कि सब हम सपोज करते हैं कि इन चार्जेस को, पॉजिटिव चार्जेस और नेगेटिव चार्जेस को एक बंडल में हम कंसंट्रेट करते हैं, एक बंडल्स बनाते हैं। फॉर एग्जांपल ये एक बंडल है, यहाँ पे पॉजिटिव चार्जेस है, जितनी भी पॉजिटिव चार्ज है वो यहाँ पे है और नेगेटिव चार्जेस जो है वो उसका भी एक बंडल है में उसको कंसंट्रेट किया गया है और इन दोनों को जो है सेपरेट किया गया है by distance r is equal to 100 metre. तो उसके दरमियान अट्रैक्टिव फोर्स को हमने फाइंड आउट करना है। तो <coughs> उस अट्रैक्टिव फोर्स के लिए जो है हमने हमसे जो मांगा गया है वो हमने फोर्स को हमने फाइंड आउट करना है। तो उसको हम कैसे फाइंड आउट करते हैं, हमें पता है कूलम्स लॉ का, हमें पता है कि F is equal to K जो के बराबर है one over four pi epsilon naught के बराबर है, एक चार्ज जो है पॉजिटिव है और एक नेगेटिव है, दोनों बराबर है, इक्वल है, तो Q1 Q2 की जगह हम Q लगाते हैं और स्क्वायर करते हैं उसको, डिवाइडेड बाई आर स्क्वायर, चूंकि दोनों बराबर है मैग्नीट्यूड में। तो इसमें जो है K की वैल्यू जो है वो है eight point nine nine into ten to power nine newton metre square per coulomb है। तो यहाँ पे गिवन डेटा में जो है एक तो R है जो कि बराबर है हंड्रेड मीटर के, और K जो है वो eight point nine nine into ten to power nine newton metre square newton metre square per coulomb square, ये गिवन डेटा है। अब ये सारी वैल्यूज जो हम यहाँ पे पुट करते हैं तो we will get eight charge जो है वन फाइव कूलम है, इसका हम स्क्वायर लेते हैं, डिवाइडेड बाई आर जो है वो हंड्रेड है मीटर है, तो आर स्क्वायर है, तो हम जब पुट करेंगे तो this will be equal to one point six nine into ten to power sixteen newton. तो ये इतना फोर्स जो है इनके दरमियान अट्रैक्टिव फोर्स होगा। ये फोर्स जो है बहुत ज़्यादा है, ये इक्वल है, ये फोर्स जो है ये इक्वल है two into ten to power twelve tons के बराबर है। ये इंतहाई ज़्यादा फोर्स है। तो अगर इन चार्जेस को हम ज़मीन के डायमीटर के बराबर अगर डिस्टेंस ले लें, तब भी जो है इनके दरमियान जो फोर्स है वो 120 टन होगी, जो बहुत ज़्यादा है। अब जो है यहाँ पे इस प्रॉब्लम में कुछ चीज़ों को नज़रअंदाज किया गया है। इतने सारे फोर्सेस है, चार्जेस हैं, इतने सारे one point three seven into ten to power five coulomb को कंसंट्रेट किया गया है, या पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस को। सिर्फ यहाँ पे डिस्टेंस जो है उसको कंसीडर किया गया, इसके दरमियान डिस्टेंस को, उसकी जो डायमेंशन है उसको जो है नज़रअंदाज किया गया है। तो इतने सारे फोर्सेस जो है, चार्जेस जो है, उसको जब हम उसके बंडल बनाते हैं, पैकेट्स बनाते हैं, तो there is force of repulsion उसके दरमियान होती है, तो वो ब्लास्ट कर जाते हैं। तो इन इसका जो है इस प्रॉब्लम में इन चीज़ को जो है नज़रअंदाज किया गया है। तो लिहाजा जो है जब वो ब्लास्ट करते हैं तो यहाँ से हमें पता चलता है कि हम जो है किसी ऑब्जेक्ट के किसी जो है कोई भी ऑब्जेक्ट के उसकी न्यूट्रलिटी को ज़्यादा जो है उसको डिस्टर्ब नहीं कर सकते हैं। तो ज़्यादा डिस्टर्ब अगर हम कर ले तो ऑटोमेटिकली जो है फोर्स जो है अपीयर हो जाता है which tends to pull it back। तो क्योंकि चूँकि यहाँ पे जो है ये बंडल्स जो हम बनाते हैं तो इसको बनाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि यहाँ पे पॉजिटिव चार्जेस है, उसको जब हम कंसंट्रेट करते हैं there is there will be force of repulsion और यहाँ पे भी फोर्स ऑफ रिपल्शन होगी, तो ये बंडल्स जो है ये इट विल बी ब्लास्ट। तो इतना चूँकि फोर्स जो है वो इतना ही ज़्यादा है, तो न्यूट्रलिटी को, किसी ऑब्जेक्ट की न्यूट्रलिटी को हम ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं कर सकते। इस प्रॉब्लम से जो है हमें ये लेसन मिलता है। तो this is something about this problem. Thank you.